तो हेलो गाइस, वेलकम टो अन्बॉक्स जोईन आप बैक वीद मैं अधर वीडियो तो आज के इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला रियल मी के निया सीरीस के बारे में जो कि आपको बहुत ही काम की मंद में ही आने कि लो बजट के अंदर आपको A-Series देखने को मिलेगा तो इस सीरीस का नाव है रियल मी A-Series और इस सीरीस के अंदर जो पहला स्मार्पोन आपको देखने को मिलेगा वो हो हो है रियल मी A1 तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा रियल मी A1 के प्राइस के बारे में पेसिब के सुन के बारे में, लाँचिंग डेट के बारे में और उसके साथ मैं आपको बताऊंगा इसका डिजाइन के बारे में So without wasting your own time, let's get started तो आरे सबसे बाले बात करो इस स्मार्टफोन का डिजाइन की तो लिक्स के मुद्धा में कि स्मार्टफोन में जो आपको Water Dog Type Tiny Little Nauts Setup देखने को मिलेगा और Bezel Change जो आपको बहुत ही कम देखने को मिलेगा और Backside की बात करो तो Backside में आपको Single Camera Setup देखने को मिलेगा और कोई भी Fingerpin Sensor देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि ये जो स्मार्टफोन होने वाले आपको बहुत ही कम की मंद में देखने को मिलेगा जो इसका प्राइज है Approximally आपको देखने को मिलेगा 5000 के अंदर तो 5000 के अंदर आपको कोई भी Fingerpin Sensor या In Display Fingerpin Sensor देना मुम्किन ही नहीं है तो इस स्मार्टफोन में आपको कोई भी In Display Fingerpin Sensor या फिजिकल Fingerpin Sensor देखने को नहीं मिलेगा और उसके साथ इस स्मार्टफोन का जो लूक होगा बहुत ही ज़्यादा Premium फिल आपको देखने को मिलेगा बैक सेन में आपको Dual Tone Finish देखने को मिलेगा जो किया है आपको Glossy Finish के साथ और इसका जो Build Quality होने वाले आपको Polycarbonate Body देखने को मिलेगा कोई भी Metal का यूस से इस स्मार्टफोन में को देखने को नहीं मिलेगा आप बात करें इस स्मार्टफोन का डिस्प्ले की बारे में इस स्मार्टफोन में आपको देखने को मिलेगा 6.2 इंच IPS LCD पैनल तो डिस्प्ले के जो Resolution है आपको देखने को मिलेगा बहुत ही जदा बेटर होता है तो इस स्मार्टफोन में लो बाजेट के अंदर इसका जो डिस्प्ले होगा बहुत ही जदा यूनिक और बहुत ही जदा मस देखने को मिलेगा अब बात करें स्मार्टफोन का प्रोसेसर के बारे में दूसरे लिक्स के मुतावी कि स्मार्टपोन आपको एक और प्रोसेजर जो है देखने को मिल सकता है वो है Snapdragon 450 का प्रोसेजर जो कि उतना काम का नहीं है बारे सेग्मेंट के अंदर बहुत ही ज़दा मस्त है अब बातकर इस स्मार्टपोन का RAM variant के बारे में तो इस स्मार्टपोनों को 3 RAM variant देखने को मिल सकते है जो कि 2GB RAM, 3GB RAM variant और 4GB RAM variant और उसके साथ आपको इंटरना स्टोरेज देखने को मिल सकते है 16GB का इंटरना स्टोरेज साथे 2GB इंटरना स्टोरेज और 64GB का इंटरना बट कितना explain कर सकते हैं उसका कुछ mention नहीं है अब बात करो camera setup के बारे में तो इस smartphone में back 7 में आपको single camera setup देखने को मिलेगा जो के 13 Megasal का camera sensor जिसके साथ आपको HDR mode, protein mode भी देखने को मिलेगा बट यहां पर जो boke effect and protein mode होगा वो पॉपल बेस्ट होगा software के उपर तो इस smartphone में जो software होगा camera का जो software होगा बहुती जदा optimize होगा जिसके वाज़से camera के जो boke effect, protein mode आता है बहुती easily and बहुती better आ जाएगा बट उतना perfect तो नहीं आएगा क्योंकि इस smartphone में आपको कोई भी depth sensing camera देखने को नहीं मिलता है front section की बात करें तो front में आपको देखने को मिल सकते 8 Megapixel का selfie shooter जो की बहुती बढ़िया होता है Realme के हर एक device में तो इस smartphone में भी आपको low budget के अंदर बहुती बढ़िया selfie camera देखने को मिलेगा और उसके साथ आपको AI authentication mode भी देखने को मिलेगा तो जिसके बाए से जो smartphone होगा बहुती दमदार हो चाएगा low budget के हिसाब से बैटरी सक्षन के बाद के बाद के बाद क्याओ तो इस smartphone में आपको देखने को मिले सकते हिूज बैटरी जो के 4000 mAh का हिूज बैटरी और operating system आपको latest standard version देखने को मिलेगा जो के android 9.0 और custom आपको color OS on top देखने को मिलेगा जो कि बहुत यह ज़दा आसान and clean interface user को provide करता है अब बात करें इस smartphone का price and launching date के बारे में तो पहले जो बताया थे smartphone बहुत ही कम की बन्द में आपको देखने को मिल सकते है तो इसके आप्रोक्सिमेल लिक प्राइस होगा आपको 5000 से लेके 6000 के अंदर इस smartphone आपको देखने को मिल सकता है जो launching date है अपको 2019 में February यह मार्च के अंदर आपको smartphone देखने को मिल सकता है तो यही आज का वीडियो Realme A1 के उपर तो वीडियो पको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर ना मत भूलना कोमेंट कर ना मत भूलना और आप इस चैनले में पहली बार आयो तो जाके सब्सक्राइब मारा notification बूल को on कर दो एनी smartphone या किसी भी और smartphone को लेकि और भी कुछ आपडेट जानना चाहते हो तो प्लीज भाई यार मेरे instagram पर फॉलो करो लिंक नीचे दे दिया है तो जाके फॉलो करो तो see you guys in my next video